नमस्कार मैं हूँ वसी मकरम, हाजिर हूँ मैं इस वक्त की सबसे बड़ी खबर के साथ CIV इंडियाने उस पर गुर्वार के देर शाम साथ बजे के आसपास प्रिती नितिक्रिया के लिए घर से निकली मकाल से 300 मीटर की दूरी पर खेत में जब पहुंची तभी जाड़ियों में बैठे तेंडियों ने हमला कर दिया परिती की चीख पुकार सुनका परिजयन वो क्रामीड दोड़े लेकिन तब तक तेंडियों ने पर बनी की शोर मचाने के बाद तेंडिया परिती को छोड़कर गन्ने के खेट में चला गया लहुल हान प्रीति को ततकाल परिजनों ने छपरिया भजार में निजी चिकिसक यहां पहुचाया जहां उसने दम तोड़ दिया परिजनों ने शौका पंचिनामा करा कर पोश्ट मॉटम के लिए सुजावली पुलिस को सौप दिया WWF के परिजना अधिकारी दबीर हसन ने बताया कि चात्रा के परिजनों को क्रिया कर्म के लिए 10,000 रुपे की सहायता मुहया कराई जा रही है पहल लेते खेद में तो उसको भागे फिल लाए और जब तक लाए और इस बाहर होगा है तेंदुवा था कि टाइगर था उसको हम तो नहीं देख पाया हम गन्ने के बाहर थे अंदर भाजी थी फारश्ट का कोई पहुचा आपके पहुचा दो तीन हंटे हो गया कोई नहीं पहुचा है आपके थारा छेत्र में एक तंदुवा के हमले से घायल महिला इलाज करने गई उसकी मृत्ती होगी क्या है पूरा मामला अब भी हमको टेलीफोनिक सूचना मिले की प्रिती मोरिया उम्र 18 वर्स के करीब है पुत्री प्रमोद मोरिया अगर आपको हमारी खबर अच्छी लगी तो खबर को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें साथ ही स्क्रीन पर दिखरें घंटी को दबाएं ताकि आप तक हमारी सभी खबरों के नोटिफिकेशन पहुंचते रहें